अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को टेंथ क्लास के उर्दू के दरख्शा के बुक से चैप्टर नंबर 15 पढ़ाने जा रही हूँ, जिसका नाम है maqboolahmadsamdanikenam। देखिए, ये तीसरा मकतूब है, यानी कि तीसरा ख़त है। दो ख़त हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। एक ख़त था मिर्ज़ा गालिब का, जो कि चैप्टर नंबर 13 में पढ़े थे। दूसरा ख़त था अब्दुल गफूर शहबाज़ का, जो कि हम लोग चैप्टर नंबर 14 में पढ़े थे। अब ये तीसरा ख़त है mehdi afadi का, जो कि हम लोग चैप्टर नंबर 15 में पढ़ रहे हैं। ठीक है, तो ये जो यहाँ तक तो आप लोगों को मालूम चल गया कि ये चैप्टर जो है ये एक मकतूब है, यानी कि ख़त है, लेटर। और इस ख़त के लिखने वाले कौन हैं? mehdi afadi, यानी कि इस चैप्टर के मुसन्निफ़ कौन हुए? mehdi afadi। और mehdi afadi, afadi जो है वो किसको ख़त लिख रहे हैं, किसको ये ख़त लिखे हैं? तो वो लिखे हैं अपने दोस्त Maulvi Sayyad Maqbool Ahmad Samdani को। और इसीलिए इस चैप्टर का टाइटल दे दिया गया है Maulvi Sayyad Maqbool Ahmad Samdani के नाम, क्योंकि mehdi afadi जो है अपने दोस्त Maulvi Sayyad Maqbool Ahmad Samdani को ये ख़त लिखे हैं, इसीलिए ये टाइटल दे दिया गया है। तो सबसे पहले हम लोग mehdi afadi के बारे में जान लेते हैं और फिर हम लोग इस ख़त को समझेंगे, पढ़ेंगे और जानेंगे कि आखिर mehdi afadi जो है अपनी दोस्त से उस ख़त में क्या-क्या बातें लिखे हैं और क्या-क्या बातें किए हैं। ठीक, तो सबसे पहले मुसन्निफ़ यानी कि mehdi afadi के बारे में जानिए। देखिए, mehdi afadi का असल नाम यानी कि रियल नेम जो है ना वो मेहदी हसन है, लेकिन ये मशहूर हुए हैं mehdi afadi के नाम से। ठीक है, और इनकी पैदाइश 1828 ईस्वी में गोरखपुर में हुई है और इनका जो ताल्लुक़ है वो शेख ख़ानदान से है। ठीक है, किन की? mehdi afadi की। और इनके वालिद जो है वो एक मजहबी आदमी थे। इनकी mehdi afadi के वालिद यानी कि उनके पिताजी एक मजहबी आदमी थे और पेशे से वो कोर्ट इंस्पेक्टर पुलिस थे। इनके पिताजी, mehdi afadi के पिताजी मजहबी आदमी तो थे ही, लेकिन पेशे से वो कोर्ट इंस्पेक्टर पुलिस थे। ठीक है, और उसके बाद से mehdi afadi की बात की जाए तो उनकी इब्तदाई तालीम यानी कि शुरुआती शिक्षा जो है वो घर पर ही हुई है mehdi afadi की। और फिर उन्होंने अंग्रेज़ी और फ़ारसी में महारत हासिल की। अंग्रेज़ी और फ़ारसी में वो निपुण हो गए, पूरी तरीके से जानकारी ले लिए। और mehdi afadi जो है उनकी 3 शादियाँ हुई। यहाँ पर ज़रा ध्यान दीजिए, हम लोग पहला मकतूब पढ़े थे, पहला ख़त जो कि मिर्ज़ा गालिब का था, तो उनकी एक शादी हुई थी। दूसरा ख़त पढ़े जो कि अब्दुल गफूर शहबाज़ का था, तो उनकी 2 शादी हुई थी। अब यहाँ पर हम तीसरा ख़त पढ़ रहे हैं mehdi afadi की, तो इनकी 3 शादियाँ हुई हैं। ठीक है, तो यहाँ पर सीक्वेंस में शादियाँ भी बटी हुई है। याद रखिएगा, मिर्ज़ा गालिब की एक शादी और अब्दुल गफूर शहबाज़ की 2 शादी और mehdi afadi की 3 शादियाँ हुई है। और जो तीसरी बेगम का नाम है वो है बेगम बे, तीसरी बेगम का नाम है अजीमुन्निसा, याद रखिएगा। और ये जो अजीमुन्निसा है वो आगे चलकर बेगम मेहदी के नाम से मशहूर हो गई।
ठीक। और mehdi afadi जो है वो मज़ामीन निगार है। इनको मज़मून यानी कि निबंध लिखने में बहुत ज़्यादा दिलचस्पी थी, मतलब ये ऐसे मज़मून लिखने के बहुत ज़्यादा शौकीन थे और इसीलिए ये मज़मून निगार भी है। ठीक, तो ये हो गया mehdi afadi के बारे में कुछ डिटेल्स जो आप लोगों को याद रखना है। अब चलिए ज़रा हम इस ख़त को पढ़ते हैं और समझते हैं कि आखिर mehdi afadi जो है अपने दोस्त से क्या-क्या बातें लिखे हैं और दोस्त से क्या-क्या बातें की हैं और उस ख़त में क्या-क्या लिखे हैं। ठीक है, तो देखिए मैं यहाँ पर आप लोग के उर्दू के दरख्शा का बुक ले ले रही हूँ। आप लोग तो फ्रंट पेज देखे ही हैं। चलिए यहाँ से आप लोग का स्टार्ट हो रहा है Maulvi Sayyad Maqbool Ahmad Samdani के नाम का ख़त। देखिए शुरू में लिखे हैं mehdi afadi अपने दोस्त Maulvi Sayyad Maqbool Ahmad Samdani को कि प्यारे मकबूल, आपके खुश सवाद, नुक्ता खेज़ और लतीफ़ इनायतनामा की अगर दाद देता हूँ तो इस लिहाज से कि आपने नक्काद के सहाफ़ी को सराहा है। देखिए आप लोगों को समझ में नहीं आया होगा जो कुछ भी मैं पढ़ी, लेकिन मैं आप लोगों को समझाती हूँ। देखिए इसमें mehdi afadi जो है ना वो अपने दोस्त मौलवी सैयद मकबूल से कह रहे हैं कि प्यारे मकबूल, आपका जो खुश सवाद नुक्ता खेज़ यानी कि आपका जो मज़ेदार पॉइंट वाला और मतलब एक नाजुक ख़त है, उसकी अगर मैं दाद देता हूँ, उसको पढ़कर मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ, आप बहुत अच्छे तरीके से लिखे हैं, उसकी मैं दाद इसलिए देता हूँ क्योंकि आपने नक्काद के सहाफ़ी को सराहा है। यानी कि जितने भी सभ्यता और संस्कृति पर नज़र रखने वाले लोग हैं, जो आलोचक है, जो आलोचना करते हैं, उनको ध्यान में रखते हुए ख़त लिखा है। ठीक है, ये बहुत बड़ी बात है और इसीलिए मैं आपकी ख़त की दाद देता हूँ। मतलब मौलवी सैयद मकबूल जो है ना वो ख़त लिखे थे, तो उसी के बारे में mehdi afadi बोल रहे हैं कि आपका ख़त मुझे बहुत अच्छा लगा और उसकी दाद मैं इसलिए देता हूँ क्योंकि आपने सभ्यता और संस्कृति पर नज़र रखने वाले लोगों को ध्यान में रखते हुए ख़त लिखा है। हम दोनों हाजी हुए जाते हैं, यानी कि तुम भी हाजी हो और मैं भी हाजी हूँ, लेकिन सच यह है कि आपके दायरे नज़र में होना वह भी अदबी हैसियत से मेरी ख्वाहिशों का अगर वह दरअसल लायक एतराफ़ हूँ, एक ऐसा किस्म सिला है जिससे दुनिया का बड़ा से बड़ा मुसन्निफ़ भी मुस्तगना नहीं हो सकता। मैं तो सिर्फ हाशिया नसीनी में हूँ। इसमें जो है ना mehdi afadi अपने दोस्त मौलवी सैयद मकबूल से बोल रहे हैं कि आपके दायरे नज़र में मैं हूँ, यानी कि आप जो है, कौन बोल रहा है, mehdi afadi बोल रहे हैं अपने दोस्त से कि आपके दायरे नज़र में मैं हूँ, यानी कि आप मुझे इतना चाहते हैं, इतना मानते हैं, आप मुझे इतना रिस्पेक्ट करते हैं कि मैं मतलब उसको बयान नहीं कर सकता, मेरे पास लफ्ज़ों की कमी है, मैं बहुत ज़्यादा खुश होता हूँ कि आप मुझे इतना ज़्यादा रिस्पेक्ट देते हैं। ठीक है भाई, याद अय्याम से आपने मेरे दिल पर चोट लगाई, अब वह पहला सा जोबन कहाँ, वह कसाव और रख रखाव कहाँ। बोल रहे हैं mehdi afadi अपने दोस्त से कि तुमने पुरानी यादों को याद दिलाकर, पुराने ज़माने की याद दिलाकर जो है ना मेरे दिल पर चोट लगा दी, अब वह पहले सा जोबन कहाँ, यानी कि अब वह पहले सा जवानी कहाँ, वह कसाव यानी कि वो शरीर में कसाव कहाँ और वो रख रखाव कहाँ। और फिर देखिए आगे वो एक शेर लिखे हैं mehdi afadi कि आग थे इब्तिदाए इश्क में हम, हो गए खाक इंतहा ये है। इसमें यही बोला जा रहा है कि हम शुरुआती इश्क में, पहले के जवानी के ज़माने में मैं आग था, ठीक है, अभी मैं बिल्कुल खाक हो गया हूँ। शुरुआती इश्क में मैं आग था और अभी मैं खाक हो गया हूँ। पिछली तस्वीर का एक खाका रह गया है जिसे मुश्किल से पहचानिएगा, दूर से बैठे किस्से सुना कीजिए, और यह बात बुढ़ापे में भी सितारों की कमी नहीं, ठीक है, इससे खुश हुआ। बोल रहे हैं कि पिछली तस्वीर यानी कि पुराने ज़माने की तस्वीर का जो एक खाका रह गया है जो कि मैं आपके पास भेजा हूँ, उसको ज़रा शांति से बैठकर पहचानिएगा और दूर से बैठे किससे सुना कीजिए, यह बात बुढ़ापे में भी सितारों की कमी नहीं। बोल रहे हैं कि हाँ ये बात सही है कि मैं बूढ़ा हो हो गया हूँ, लेकिन बुढ़ापे में भी मेरे चाहने वालों की कमी नहीं है। कैसा फ़र्क मर्तबत, यह तो बनने वालों की घड़ी हुई इस्तिलाह है, असिल मुर्ग की एक टांग, मुझे मेरे चाहने वाले वैसे ही पाएंगे जैसा पिछली सदी में था। बोल रहे हैं कि पहले मेरा जिस तरह मर्तबा था, पहले के ज़माने में मैं जिस, जिस तरह मुझे मर्तबा मिलता था, मेरी इज़्ज़त थी, उसी तरह मुझे अभी भी इज़्ज़त मिलती है और लोग मुझे वैसे ही पाएंगे जैसे वो पहले मुझसे मिला करते थे, यानी कि मुझ में कोई बदलाव नहीं आया है। पहले मैं जिस तरह पहले के ज़माने में रहता था बिल्कुल उसी तरह मैं अभी भी रहता हूँ, कोई मेरे में चेंजेस नहीं हुई है, ठीक है। कुछ खबर भी है यहाँ पर, mehdi afadi जो है अपने दोस्त को एक ख़बर भी बता रहे हैं। क्या ख़बर है ज़रा सुनिए। हुस्न व इश्क की फितनागिरी जिसने की थी वह साया की तरह मेरे साथ है और फतूहात का सिलसिला है कि कायम है। बोल रहे हैं इसमें mehdi afadi अपने दोस्त से ये ख़बर बता रहे हैं कि हुस्न व इश्क की फितनागिरी यानी कि जिससे मैंने मोहब्बत की थी वो मेरे साथ साया की तरह है, मेरी उससे शादी हो गई है और हम लोग अच्छी ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। आपकी पूछने आपको पूछनी है कि कौन बुज़ुर्ग है, क्या बताऊं, बड़ी हुई दाढ़ी के साथ पेशी के लायक नहीं रहे। बोल रहे हैं mehdi afadi, अगर आपको पूछना है कि मेरे और मेरी वाइफ में कौन बूढ़ा हो गया है तो क्या बताऊँ मैं, बढ़ी हुई दाढ़ी के साथ मैं पेशी के लायक नहीं, यानी कि मेरी इतनी ज़्यादा दाढ़ी बढ़ गई है कि मैं बता नहीं सकता, पेशी के लायक है ही नहीं। अच्छा मेरे परिस्तान तक कब आइएगा? mehdi afadi बोल रहे हैं अपने दोस्त से, अच्छा मेरे परिस्तान यानी कि परिस्तान कहते हैं परिय, जहाँ पर परिया रहती है, परिया रहने, परियों के रहने वाले जगह को परिस्तान कहते हैं। तो ये बोल रहे हैं कि अच्छा मेरे मतलब परिस्तान तक कब आइएगा। वो अपने घर को परिस्तान इसलिए बोले हैं क्योंकि उनकी वाइफ जो है उनके लिए एक परी है, ठीक है, तो इसीलिए बोले हैं कि अच्छा मेरे परिस्तान तक कब आइएगा। आपको तौफीक तो आपकी तौफीक तो देख ली, लेकिन मुझे उन्नीस के बाद और बड़े दिन से पहले ज़रूर बुलाइए, ज़ाब्ता का सलाम तो हो जाए, बड़े साहब की ज़ियारत के बाद ज़रा आपको तफसील से देख लूँ। इसमें बोल रहे हैं अप, अपने आप को बोले हैं कि अच्छा आपकी तौफीक तो मैंने देख ली, आपकी खिदमत गुजारी देख ली, अब आप मुझको भी कभी बुलाइए, लेकिन उन्नीस के बाद बड़े दिन में मुझे बुलाइएगा ताकि जो है ना बड़े साहब से ज़ियारत भी हो जाए और मतलब उनसे मुलाकात हो जाए और आप आपसे बातचीत हो जाए, आपको आपसे बैठकर पुराने ज़माने की और जवानी की बातें करेंगे, थोड़ा आपके चेहरे को भी हम गौर से देखेंगे और ढेर सारी बातें करेंगे, ठीक है। और लास्ट में जो है ना mehdi afadi अपना नाम लिख दिए हैं। तो यहीं पर आपका जो ये ख़त है ये कंप्लीट होता है। ये था mehdi afadi का लिखा हुआ ख़त जो कि उन्होंने अपने दोस्त Maulvi Sayyad Maqbool Ahmad Samdani के नाम लिखा था। क्या क्या लिखे, क्या क्या बातें अपने दोस्त से किए हैं, वो हर चीज़ मैं आप लोग को पढ़कर बता दी। कोई भी कंफ्यूजन हो इस चैप्टर से रिलेटेड आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। जो कुछ भी मैं आप लोग को समझाई समझ में आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और उसके बाद से वीडियो को शेयर कर दीजिएगा जितना ज़्यादा हो सके अपने पड़ोसियों के पास, अपने दोस्तों के पास। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और सब्सक्राइब करने के बाद आप लोगों को एक बेल आइकन यानी कि घंटी दिखेगी, उस पर दबा दीजिएगा। जब आप लोग उस पर क्लिक करेंगे ना तो ऑल का ऑप्शन आएगा, तो ऑल पर क्लिक कर लीजिएगा। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले जाएगा। ठीक, चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।